Hello listeners, आज फिर लाई हूँ आप सभी के लिए akbar birbal ki kahani. Akbar और birbal साप्ताहिक अवकाश में अपने राज्य में ही सैर कर रहे थे। वहाँ पे उन्हें बहुत सारे व्यापारी मिले जो कि कपड़े के भी थे, गहनों के भी थे और दूसरी चीज़ों के भी थे, जैसे कि मिठाई, नमकीन आदि। वो उस बाज़ार में घूम ही रहे थे कि उनके कानों में किसी के रोने की आवाज़ पड़ी। तब बादशाह अकबर ने सोचा कि अरे ये किसकी आवाज़ है। उन्होंने देखा तो एक जगह बहुत सारे लोगों की भीड़ जमा थी, उन्हीं में से किसी के रोने की आवाज़ भी आ रही थी। तब बीरबल बोलते हैं, वो देखिए महाराज, ये आवाज़ तो उस दिशा की तरफ से आ रही है, चलिए हम भी चल के देखते हैं। तभी उन दोनों ने देखा कि एक दुबला पतला सा लड़का रो रहा है। तब बादशाह अकबर ने पूछा, क्या हुआ बेटा, तुम क्यों रो रहे हो? तब वो बालक बोलता है, महाराज मैं यहाँ गर्मा गर्म समोसे बेचता हूँ। आज बहुत ज़्यादा भीड़ थी, इस वजह से मेरे समोसे बहुत जल्दी ही बिक गए और मेरी अच्छी खासी कमाई भी हो चुकी थी, जो मैंने हमेशा की तरह इस पत्थर के नीचे रख दी थी। लेकिन जल्दबाजी में जब मैं और तेल लाने के लिए बगल की दुकान पे गया, तब मैंने आके देखा कि उस पत्थर के नीचे मेरे पैसे थे ही नहीं, उसे किसी ने चुरा लिए हैं। अब मैं क्या करूँगा, मैं अपने बीमार माँ बाप को खाना कैसे खिला पाऊँगा? तब बीरबल बोलते हैं कि तुम ये कैसे कह सकते हो कि तुम्हारी कमाई चोरी ही हुई है। हो सकता है कि तेल लाने गए हो तब तुमने पैसे गिरा दिए हो। तभी बालक बोलता है कि मैं सच कह रहा हूँ बीरबल जी, मैं हमेशा जाने से पहले ही इस पत्थर के नीचे से अपने पैसे निकाल के ले जाता हूँ। वहाँ पे जो भीड़ जमा थी उसमें से कपड़े का व्यापारी बोला, तो क्या सिक्के पत्थर खा गया? और वहाँ जो भी लोग मौजूद थे सब जोर जोर से हंसने लगे। ये सब देखकर बादशाह अकबर को गुस्सा आ जाता है और वो भीड़ को बोलते हैं, अरे यहाँ पे एक बालक मुसीबत में है और आप सब लोग को मजाक सूझ रहा है। तभी बीरबल बोलते हैं, मुझे लगता है कि ये पत्थर ने ही चोरी की है। बीरबल की ये बात सुनकर वहाँ जितने भी लोग थे सब आश्चर्य में पड़ गए और सोचने लग गए कि ऐसा कैसे हो सकता है। तभी बादशाह अकबर कहते हैं कि ये क्या कह रहे हो बीरबल, आखिर एक पत्थर कैसे चोर हो सकता है? तभी बीरबल कहते हैं, ज़रूर हो सकता है महाराज, आप बस इस पत्थर को राजमहल ले जाने के लिए आदेश दे दीजिए, मैं आपको साबित करके दिखा दूंगा कि ये पत्थर ही चोर है। तभी बादशाह अकबर बोले कि अब मैं क्या कहूँ, ठीक है तुम्हें आदेश देता हूँ। तभी बीरबल ने सैनिकों से कहा कि वो पत्थर को लेकर राजमहल पहुँचे।
और वहाँ पे ही उस दुखी बालक को और आसपास जितने व्यापारी थे सभी को उन्होंने राजमहल आने के लिए न्योता दिया। राजमहल पहुंचते ही बीरबल ने उस पत्थर को बीचों बीच रखा और पूछने लगे, तो बोलो पत्थर महाशय, तुमने इस बालक के पैसे क्यों चुराए? और अगर तुमने इसका जवाब नहीं दिया तो तुम्हें बहुत बड़ी सजा सुना दी जाएगी। जब पत्थर शांत ही रहा, कुछ बोला नहीं, तभी बीरबल ने गुस्से में कहा, सिपाहियों, इस पत्थर को तुम तब तक मारो जब तक कि ये अपना अपराध कबूल ना कर ले। ये सारी बातें सुन के वहाँ जितने भी लोग थे सबको बस यही लग रहा था कि बीरबल शायद अपना होश खो बैठे हैं और सभी जने ठहाका लगा के हंसने लगे। और ये सब देखकर बीरबल को गुस्सा आ गया और वो सभी से कहते हैं, क्या तुम सब लोग को ये पता नहीं कि कार्यवाही के वक्त हंसना भी गुनाह होता है? अब तुम सभी दोषियों को काल कोठरी में डाल दिया जाएगा। ये सुन के वहाँ के लोग बहुत ज़्यादा घबरा गए। तुम सभी लोगों ने गुनाह किया है, इसकी सज़ा तुमको ये मिलती है कि तुम सभी को बीस बीस सिक्के जुर्माने के तौर पर देने होंगे। उन सभी को ये सज़ा माननी पड़ी। तब बीरबल ने एक सैनिक को पानी से भरा पतीला लाने के लिए बोला। तब सैनिक पतीला पानी से भर के लाया और खिड़की के पास रख दिया। तब बीरबल बोले, तुम सभी जने एक एक करके आओ, अपना जुर्माना इस पतीले में डालो और यहाँ से निकल जाओ। सभी जने ऐसा करते रहे और वहाँ से निकलते रहे। लेकिन जैसे ही कपड़े वाले का नंबर आया, कपड़े वाले व्यापारी ने सिक्के पानी में डाले तो बीरबल ने देखा कि उन सिक्कों में से तेल छूट रहा है और वो पानी पर सतह पर जम चुका है और सूरज की रोशनी में वो तेल बहुत ही चमक रहा है। ये सब देखकर बीरबल तुरंत बोले, मिल गया चोर। तभी बीरबल बोले कि अब तो चोर पकड़ा ही जाएगा। ये सुन के बादशाह अकबर बोले, ये तुम क्या कह रहे हो बीरबल, किसी सज्जन व्यक्ति पर इस तरह इल्ज़ाम लगाना अच्छी बात नहीं। तभी बीरबल कहते हैं कि मैं जानता हूँ जहाँपनाह, अगर उस भरे बाजार में मैं किसी के ऊपर इल्ज़ाम लगाता तो ये सही नहीं होता। तभी मैंने पत्थर का नाटक रचा था और जिन व्यक्तियों पे मुझे शक था मैं उन्हें गवाह बनाकर राजमहल तक ले आया। तभी कपड़े का व्यापारी बोल पड़ा, हाँ हाँ, लेकिन मैं ही चोर हूँ, इससे ये थोड़ी साबित होता है। तभी बीरबल मुस्कुराए और बोले, लगता है तुमने इस पतीले के ऊपर जमा तेल पे गौर नहीं किया। अब तुम ठहरे कपड़े वाले, तो तुम्हारे सिक्कों पर तेल कहाँ से आया भला?
वो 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 दरअसल। तभी बीरबल कहते हैं कि मैं बताऊं कहाँ से आया। अब समोसे वाले का काम समोसा तलना है, इस वजह से उसके आसपास जितनी भी चीज़ें पड़ी होती हैं उस पर तेल लगना स्वाभाविक है। और जब वो बालक अपने कमाए सिक्के उस पत्थर के नीचे रखता था जिस पे कि तेल लगा रहता था, तुमने वहाँ गए और वहाँ से तुमने सिक्के चुरा लिए। अब तुम अपना गुनाह मान लो, वरना सैनिकों से बोलकर मैं तुम्हारा तेल निकलवाता हूँ। ये सब सुन के कपड़े वाले के पैर डर से कांपने लगे और वो माफ़ी मांगने लगा, लेकिन बादशाह अकबर ने उसकी एक भी ना सुनी और उसे काल कोठरी में डालने का आदेश दे दिया और उस बेचारे बालक के सिक्के कुछ और इनाम के साथ उसे लौटा दिए गए। और इसी वजह से वो खुश होते हुए बोला, धन्यवाद महाराज और बीरबल खास तौर से आपका, आज तो आपने तेल का तेल और पानी का पानी कर दिया। ये बात सुन के वहाँ मौजूद जो लोग थे सभी हंसने लगे। और इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलती है कि सच कितना भी छुपाओ सामने आ ही जाता है। ऐसी ही इंटरेस्टिंग कहानी सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।